कूदे जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा sir?
So hello everyone, welcome back to Competition Community. आप सभी का स्वागत है। और 12 बजे आज का जो लाइव सेशन था वो कुछ कारणों से नहीं हो पाया था, कुछ टेक्निकल रीजंस थे, और आज हम उसके बदले आपको रिकॉर्डेड दे रहे हैं। मतलब वही सेशन है जो हम लाइव लेने वाले थे, उसको आज आपको रिकॉर्डेड के फॉर्म में यहाँ पर मिल रहा है। तो आइए फटाफट हम इसको देख लेते हैं क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट होंगी। तो सेवन्थ ऑफ अक्टूबर का होगा ये सेशन है, वन टू सेवन्थ अक्टूबर। और पिछले सप्ताह का जो एमसीक्यूज है, यानी कि जो हमने करंट अफेयर किया उसको एमसीक्यू के फॉर्मेट में, उसके पैटर्न में पहले कर लेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं। आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, जितने भी बच्चे प्रीलिम्स की तैयारी करना चाहते हैं तो वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। मंगला चौक में एक नई बैचेस शुरू हुई जिसमें मैं ज्योग्राफी यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ, आपकी हिस्ट्री और हिंदी की भी क्लासेस चल रही हैं, शुरू हो चुकी हैं। क्लासेस ऑलरेडी वन वीक हो चुका है, तो आप आएँ और हमारे साथ जुड़ें, इस प्रोग्राम का हिस्सा ज़रूर बने। टॉप फिफ्टी स्टूडेंट्स के लिए नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है जो अभी वैलिड है। आप इन दिए गए नंबरों पे संपर्क कर सकते हैं। आइए तो फटाफट हम एमसीक्यूज कर लेते हैं, प्रैक्टिस कर लेते हैं। हालांकि लाइव में मैं आपसे पूछता कि इसका आंसर क्या होगा। अब आप कोशिश करें कि जब आप वीडियो देख रहे हैं तो आप अपने जो आंसर है वो फटाफट कमेंट बॉक्स में यहाँ पर करते जाएं। मतलब ये वीडियो तो आपको रिकॉर्डेड मिल रहा है, है ना, बताया कि कुछ कारणों से हम इसको लाइव नहीं ले पाए तो रिकॉर्डेड मिल रहा है। तो आप ये यहाँ पर देखें और आपको जो आंसर दिखता है, जो लगता है कि यस आंसर इसका ये होगा वो होगा, तो आप वहाँ पे फटाफट कमेंट कर लें। लाइक क्वेश्चन नंबर वन है तो वन का ए होगा या बी होगा, या सिंपल आप जो नाम है वो यहाँ पर आप आंसर कर सकते हैं। इनफैक्ट करना चाहिए, मुझे खुशी होगी, पता चलेगा कि कितने विद्यार्थी जो हैं वो इंतजार में थे, उन्होंने ये वीडियो देखा और उन्होंने आंसर करा है ना। तो आप प्लीज सभी यहाँ पर आंसर जरूर करते जाएं। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किन्हें दादा साहब फाल्के लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के लिए चुने जाने का ऐलान किया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा, आप सोचे, राइट आंसर is Waheeda Rehman. ये ऑलरेडी हमने पढ़ाया था आपको लास्ट करंट अफेयर में, तो वहीदा रहमान हो जाएगा यहाँ पे सही जवाब। ठीक, आगे दूसरा क्वेश्चन हम देखते हैं। यहाँ पर आपको बताना है कि हाल ही में एवरेस्ट कार्टोग्राफी संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो कार्टोग्राफी क्या होता है मैंने बताया था, इसमें एक प्रकार से थ्री डी जो मैप वगैरह जो होता है दुनिया के बारे में जानकारी देखने को मिलती है, वो चीज़ यहाँ पर करा जाता है। और इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मसूरी में जो है इसका किया गया है उद्घाटन। ठीक है ना, किन्होंने किया है ये भी आप कमेंट करके बताना। ये हमारे पर्यटन और संस्कृति मंत्री थे जिन्होंने किया था। हाल ही में किस कंपनी देश की पहली हरित हाइड्रोजन संचालित बस का अनावरण किया है? कंपनी का नाम यहाँ पर आपको बताना है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दिल्ली में इसको किया गया था। And the right answer from here, सोचिए आप लोग वीडियो को पॉज कर लें यदि आपको ऐसा लगता है सर हमको आंसर देना है, वीडियो पॉज करें। पॉज करने के बाद आप यहाँ पर सही जवाब कमेंट करें। तो सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा आपका आईओसी, यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, इसके द्वारा जो है ये स्टार्ट किया गया हाल ही में, ठीक ना, जिसका बाई प्रोडक्ट के रूप में केवल जो निकलने वाला है वो क्या निकलेगा, पानी निकलेगा। ओके now अब एम एस स्वामीनाथन से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, बड़े ध्यान से देखना है और इसका आंसर आपको देना है। पहला बोल रहा है कि इन्होंने 1972 से नवासी 79 तक भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के महानिदेशक के रूप में काम किया, आईसीएआर के जनरल डायरेक्टर के रूप में काम किया। दूसरा, इन्हें शांति स्वरूप भटनागर, पद्म विभूषण और रमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया जा चुका है। तीसरा, स्वास्थ्य अनुसंधान विभाग की जो सचिव है जिनका नाम है सौम्या स्वामीनाथन, ये उनकी पुत्री है। जी हाँ बिल्कुल। अब आपके पास तीन स्टेटमेंट है, वीडियो पॉज करें और सोचें क्या हो जाएगा। तो इसका जवाब हो जाएगा ऑल ऑफ अबव, मतलब आपका स्टेटमेंट नंबर वन भी सही है, स्टेटमेंट नंबर टू भी सही है और थ्री भी आपका सही है। एक और आपको महत्वपूर्ण फैक्ट बता दूं कि ये जो महानिदेशक, सॉरी, ये जो पुरस्कार है रमन मैग्सेसे, शांति स्वरूप भटनागर, पद्म विभूषण, तो बेटा जनरली यह देखा जाता है कि जिनको पद्म विभूषण मिलता है उन्हें पद्म भूषण और पद्मश्री भी दिया जा चुका होता है। ऐसा रूल नहीं है, सामान्यतः देखा गया है, मैं ये बता रहा हूँ, है ना। मतलब मोस्ट ऑफ द केसेस ऐसे व्यक्ति जिनको पद्म विभूषण दिया गया है वो पहले भी पद्म भूषण और पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त करता हो चुके होते हैं, ऐसा जनरली देखा जाता है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, जनरली होता है, ये ऐसा कोई रूल नहीं है, होगा ही ऐसा नहीं है, ठीक है। तो इनको पद्मश्री और पद्म भूषण भी मिला है, सो डोंट गेट कंफ्यूज, ठीक ना।
सो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑल ऑफ एबव, यानी कि तीनों के तीनों तुम्हारे सही हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यहाँ पे सही जवाब। आप कमेंट करते चलें। इंडिया एनर्जी समिट 2023 का उद्घाटन किसने किया? किसने किया? This is important. Narendra Modi, Amit Shah, Arvind Kejriwal या फिर आर के सिंह। तो देखो ऊर्जा से संबंधित है भाई, तो ऊर्जा और नवीकरणीय मंत्रालय के जो मुखिया हैं यानी कि जो मंत्री हैं वही करेंगे। तो कौन है उनके मुखिया? वो हैं आर के सिंह। तो आर के सिंह हो जाएगा यहाँ पर सही जवाब। कहाँ पर हुआ? अगेन ये दिल्ली में हुआ। हाल ही में खबरों में रहे आई टू you to समूह में से कौन से देश शामिल हैं? तो कौन से देश शामिल हैं यहाँ पर आपको बताना है। आपके ऑप्शन है India, Iran, America, UK, India, Indonesia, UAE, UK, India, Israel, America, UK या फिर इंडिया, इजराइल, अमेरिका, यूएई। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही ग्रुप है। तो यदि आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं, you can see that यहाँ पर आपका एक तो हो जाएगा हमारा देश भारत, इंडिया हो जाएगा, फिर आपका इजराइल हो जाएगा, ठीक है ना, फिर आपका यूएसए यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका, तो चाहे अमेरिका दे नॉर्मल, और फिर एक हो जाएगा आपका यूएई। तो यूएसए, यूएई, इजराइल और इंडिया। तो ऑप्शन नंबर डी के साथ हम यहाँ पर चलना चाहेंगे। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ से सही जवाब। ठीक, आइए दूसरा हम देखते हैं यहाँ पर thirteenth Indo Pacific armies chiefs conference कहाँ पर हुआ? तो तेरहवा जो था सम्मेलन था भारत और जितने भी आपके प्रशांत जो वाले जो देश होते हैं, इंडो पैसिफिक जिसको कहा जाता है, उन देशों के मुखिया का जो सम्मेलन है वो कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो यहाँ पर सही जवाब जो हो जाएगा वो हो जाएगा अगेन दिल्ली। ठीक है, Delhi is the right answer. जितने भी सम्मेलन होते हैं, मोस्ट ऑफ the सम्मेलन जो आपको देखने को मिलेंगे वो आपको दिल्ली के आसपास उसी के इर्द गिर्द देखने को मिलते हैं। ठीक ना, ओके now हाल ही में चर्चा में रहे ध्रुवास्त्र मिसाइल, ध्रुवास्त्र से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य सही नहीं है? सही नहीं है की बात करें, रॉन्ग आपको बताना है। यह कम दूरी की सतह से हवा पर मार करने वाली मिसाइल है। सतह से हवा ध्रुवास्त्र, जबकि हमने बताया था। अच्छा दूसरा स्टेटमेंट पढ़ते हैं, यह एम के फोर हेलीकॉप्टर पर तैनाती के लिए डिजाइन किया गया है। अब देखो बेटा, इतना तो कंफर्म है, हेलीकॉप्टर से अगर आप मारोगे इसका मतलब क्या हो रहा है, ये हवा से सतह होगा या हवा से हवा होगा, दोनों में से एक हो सकता है। ध्यान से समझना, अगर हम हेलीकॉप्टर से मिसाइल छोड़ रहे हैं तो हवा से हवा में छोड़ सकते हैं या हवा से सतह में छोड़ सकते हैं, ये होना चाहिए फ्रॉम एयर टू सरफेस या एयर टू एयर। लेकिन यहाँ पर बोल रहा है कि सरफेस टू एयर, सतह से हवा, तो सतह से हवा तो हो नहीं सकता, इसलिए ये आपका रॉन्ग हो जाएगा, है ना, और ये वाला आपका सही हो जाएगा। और आपको पूछा क्या है कि गलत कौन सा है या सही नहीं है, तो कौन सा सही नहीं है, केवल एक सही नहीं है। ऐसे क्वेश्चन में आप थोड़ा फंस सकते हैं, तो आराम से देखें और इसका सॉल्यूशन करें, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा यहाँ पे सही जवाब। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान क्या रहा है? 132, 81, 40 या फिर 52। वीपो के द्वारा इसको जारी किया जाता है, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स, और ये हो जाएगा आपका चालीसवां नंबर है ना। पहले आपका जब स्टार्ट हुआ था तो बहुत पहले ये आपके हम 81 पे हुआ करते थे, अभी कौन से नंबर पे हम 40 यानी कि चालीसवें नंबर पर हैं, ठीक। चलिए, T H E Times Higher Education ranking के द्वारा हमारे भारत का कौन सा यूनिवर्सिटी जो है या कौन सा संस्थान जो है वो टॉप पर है, मतलब हमारे भारत में कौन टॉप पर, ये आपको बताना है। ओवरऑल में तो ऑक्सफोर्ड था, ये तो सबको पता है, मतलब इस रैंकिंग के अनुसार से ऑक्सफोर्ड जो है वो आपका कौन से नंबर पर है, वो आपका पहले नंबर पर है। लेकिन आपको यहाँ पर ये बताना है कि भाई इंडिया की वो कौन सी यूनिवर्सिटी है जो अपने देश में टॉप पे है, हमारे देश में जो टॉप पे है। तो हमारे देश में जो टॉप में है इंडिया की वो है आई I S C Bangalore. कौन है? आई I S C Bangalore, ठीक है ना। तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। फिर हम देखते हैं एक महत्वपूर्ण सूचना आप सभी के लिए, सारथी बैच, हालांकि यहाँ पर 50 एडमिशंस तो हो चुके हैं, मोर देन 50 हो चुके हैं, 50 प्रथम के लिए था, फिर भी कुछ समय के लिए अभी ऑफर है जिसमें यदि आप चाहें तो अपने आप के एनरोल कर सकते हैं। मात्र पाँच सौ रुपये फीस है, जिसमें आपको पीएससी की जो रणनीति है प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू की, वो रणनीति सिखाई जाएगी। इसमें एक वीक की क्लास ऑलरेडी हो चुकी है, तीन वीक की क्लास बची है, एक महीने की क्लास है, लगभग तीस दिन की क्लास है, पांच क्लास हो चुकी है, पच्चीस क्लास यहाँ पर आपकी बची है। तो आप अभी भी इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये ऑफलाइन होगी, गांधी चौक पे होगी, ठीक। आइए तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं शासन प्रशासन से क्या खबरें यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। तो खबरों का सिलसिला स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर जो पहला जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो ये है कि भाई आप सभी को पता है कि सेकंड ऑफ अक्टूबर को क्या मनाते हैं हम लोग, गांधी जयंती मनाते हैं। और गांधी जयंती को विशेष रूप से फोकस किया गया स्वच्छता से संबंधित, याद रखना किनसे संबंधित है, इनका जो संबंध है वो स्वच्छता से है। और कभी भी जब स्वच्छ भारत मिशन, स्वच्छता ही सेवा एंड ऑल ये सब जब आता है तो इसमें जो चीज़ आपको देखने को मिलती है वो गांधी जी का ऐनक मिलता है। मतलब ये एक सिंबल है। मतलब अगर मैं यूं कहूँ, अगर कहीं पर इस प्रकार का सिंबल दिख गया, मतलब मेरा ध्यान अब गांधी जी कम, अब मुझे स्वच्छता पर ज़्यादा मेरा दिमाग जाता है। मतलब मैं जब बात करता हूँ कि हाँ भाई स्वच्छ जो है हम रहेंगे, जैसे आपने एसडीजी में पढ़ा होगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में, उसमें स्वच्छ जल, clean water and sanitation goal number six है। ऐसी छोटी छोटी चीज़ें जब जब आपको मौका मिले आपको याद रखना चाहिए, ठीक है ना। तो उन्हीं में से एक है स्वच्छता, जो स्वच्छता सेवा की जब यहाँ पर बातें करी गई है। सो पीएम मोदी ने अपने मन की बात में एक सौ पांचवें एपिसोड में कहा, एपिसोड पूछते तो नहीं है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अगर स्टेटमेंट वाला दिया तो भी आ सकता है, क्योंकि रिसेंटली सौ एपिसोड पूरा हुआ है तो एक सौ पांचवा याद रख सकते हैं। एक सौ पांचवें एपिसोड में कहा कि भाई हम फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को, कब? फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को एक तारीख, एक घंटा और एक साथ मतलब क्या करेंगे हम लोग जो है एक स्वच्छता अभियान में शामिल होंगे। डेट क्या क्या है वो याद रखते चलना बेटा, मैं फिर से बता रहा हूं आपको, है ना, डोंट गेट कंफ्यूज। सबसे पहले हम समझते हैं कि किन किन डेट की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। सबसे पहले आप समझिएगा, ये जो लाया गया था वो 105वां एपिसोड था। दूसरा, ये फर्स्ट अक्टूबर को मनाया जाएगा ऐसा कहा गया है ना, हालांकि फर्स्ट अक्टूबर आ चुका है, निकल चुका है, मैं बता रहा हूँ। अनाउंसमेंट जो हुआ था वो 15 सितंबर को हुआ था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पीएम ने फिफ्टींथ ऑफ सितंबर को स्वच्छता ही सेवा अभियान, इसको जरूर याद रखना, स्वच्छता ही सेवा एस एच एस ऐसे ही आपको मिलेगा। अभी आप आगे देखें, है ना, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर स्वच्छता ही सेवा, ये दिख रहा है स्वच्छता ही सेवा, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। मतलब आपको पूरी की पूरी चीजें ना यहीं से याद रखनी है। अभी खैर मैं आऊंगा यहाँ पर, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, इधर आप ध्यान से देखना, तीन चीजें आपको याद रखनी है। एक तो कब स्टार्ट किया गया है इस मतलब इसका जो इनॉग्रेशन कहें या इसका अनाउंसमेंट कहें, 15 सितंबर। डेट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको एक याद रहेगा, आपको 2 अक्टूबर याद रहेगा, बट आप 15 सितंबर इस दिन इन्होंने स्टार्ट किया, ठीक। नाम क्या है? स्वच्छता ही सेवा। हिंदी और इंग्लिश दोनों में वैसे ही याद रखना बेटा, क्या नाम है? स्वच्छता ही सेवा, ये कैंपेन का नाम है। तो कैंपेन कब स्टार्ट किया गया था? फिफ्टींथ ऑफ सितंबर को स्टार्ट किया गया। क्या कहा गया इसमें कि 1 अक्टूबर को हम लोग पूरे इंडिया के लोग एक साथ मिलकर, मतलब यहां पर बोला गया है कि भाई सभी के सभी जो लोग हैं यहां पर, है ना, मतलब one date one hour and together, यानी कि एक तारीख एक घंटा और एक साथ मिलकर, इसको भी याद रखना। जैसे कि one nation one earth one family and all, ये वन फ्यूचर वाला आपको जो उसमें पूछा गया था जी ट्वेंटी, वैसे यहाँ पर भी आ सकता है, एक तारीख एक घंटा एक साथ। इस थीम के तहत, थीम तो नहीं बोलेंगे, मतलब इस भावना के तहत जो है एक एक अक्टूबर को सभी को स्वच्छता अभियान में शामिल होने के लिए कहा गया। थीम जो है वो है गार्बेज फ्री इंडिया, आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, है ना। थीम जो रहेगा वो रहेगा गार्बेज फ्री इंडिया। वो जो था वो आपका मोटो कह सकते हो या उस भावना के साथ कह सकते हो, वो थीम नहीं था। थीम जो है वो है गार्बेज फ्री इंडिया, यानी कि कचरा मुक्त भारत। ये क्या था बेटा? ये इस वर्ष यानी कि जो स्वच्छता ही सेवा स्टार्ट किया गया उसका थीम था। कब से कब तक, तो ये भी आप याद रखना, मैंने बता दिया फिफ्टींथ ऑफ पंद्रह सितंबर से लेकर दो अक्टूबर तक ये कैंपेन का समय है। और जो स्वच्छता ही सेवा की जो हमने कैंपेन की हमने बातें करी, और ये जो वन आपका आवर एंड वन जो कहना चाहिए डेट एंड वन टाइम, यानी कि एक साथ जो आने की जो बात करी गई थी वो करी गई थी वो एक अक्टूबर। आपने देखा होगा बहुत सारे नेता लोग ने अपने एक अक्टूबर को काम किए थे, झाड़ू वाड़ू किए थे, साफ सफाई किए थे। हालांकि उन लोग फोटो खिंचाने के लिए करते हैं, मतलब कई बार तो आपने देखा होगा कि ऐसे लाइक कचरा को वहीं पे उलट देंगे, उसके बाद खुद ही ऐसे झाड़ू लगा दे रहे हैं एकदम, मतलब अरे चलो कैमरा मैन एकदम और ऐसा वैसा टाइप से, है ना। हम में से भी बहुत सारे लोग करते हैं ऐसा, मैंने कई बार देखा है। वो फोटो खिंचाना रहेगा, मतलब केला देना है एक जन को या एक ठो केला देना है, केला देने के लिए छह लोग आ जाते हैं, अरे आधा दर्जन तो केला देने के लिए आ रहे हैं, केला देना एक ठो है लेकिन आधा दर्जन लोग आ रहे हैं, उसको भी पकड़ा रहे हैं ऐसे, और चार लोग ऐसे हाथ वाथ लगा दे रहे हैं। तो ऐसे भी हम लोग करते हैं, खैर कोई दिक्कत नहीं। तो वैसे स्वच्छता अभियान जो है ये स्टार्ट किया गया, स्वच्छता ही सेवा, ठीक ना। और इसके तहत बहुत सारे अन्य प्रोग्राम थे, जैसे कि स्वच्छ भारत मिशन, जिसमें ओडीए प्लस फेज टू की यहाँ पर बात करेगी। जम्मू कश्मीर हाल ही में हंड्रेड परसेंट वाला बना, ये मैं पढ़ाऊंगा आपको। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हो जिसमें सोक पिट की यहाँ पर बातें करी गई है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो जो कचरा वगैरह जो कलेक्ट किया जाता है, जिसको door to door waste collection के रूप में हम जानते हैं। इसके अलावा प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन इकाई एंड ऑल, ये सारी की सारी चीजें आपको ना ऑफिशियल इनके वेबसाइट में जाके आप देखेंगे तो वहां पर आपको मिल जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप जाएंगे, ये इस प्रकार से आप सर्च करेंगे। अच्छा, ये किसके अंतर्गत, कौन से मंत्रालय के अंतर्गत, तो याद रखना भारत सरकार का जल शक्ति मंत्रालय बेटा, this is also important, Jal Shakti मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति, इसके तहत ये सारी सारी चीजें जो है वो करी गई हैं, तो इसको आप लोग याद जरूर रखें, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो ये सारी चीजें आप देखेंगे ऑफिशियल वेबसाइट में आपको ये सारी चीजें देखने को मिलेंगी। मध्य प्रदेश की सेकंड नंबर का न्यूज है, मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट ने कहा है कि हम जो है अपने राज्य में अब महिलाओं को 35% रिजर्वेशन देंगे सरकारी नौकरी में। याद रखना राज्य की सभी सरकारी नौकरी में 35%। छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट कितना देती है बेटा, कमेंट करके बताओ। याद रखना किसी भी में आपने देखा होगा वन थर्ड वुमेन रिजर्वेशन होता है, एक बटे तीन होता है छत्तीसगढ़ में सीजी में, है ना, मतलब हम कह सकते हैं तैंतीस प्रतिशत, है ना। और एमपी कितना है हमसे और थोड़ा सा आगे हो चुका है, ये कहता है कि हम पैंतीस परसेंट देंगे, बस एक को छोड़ के, एक्सक्लूडेड है क्या आपका फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, फॉरेस्ट को छोड़ के, यानी कि वन को छोड़ के ये जो है बात करी गई है, है ना। तो फॉरेस्ट को छोड़कर यानी कि वन विभाग को छोड़कर जितने भी सरकारी विभाग हैं उसमें पैंतीस प्रतिशत रिजर्वेशन दिया जाना है महिलाओं को, ठीक ना, इन्होंने ऐसी बात करी है, ठीक। ओके now कुछ खेल समाचारों की हम यहाँ पर बात करते हैं। देखिए अभी जो एशियन गेम्स चल रहा है उसमें हमारे इंडियंस लोग ने भाई एकदम तबाही मचा रखे हैं। लाइक अगर मैं बातें करूं तो ज़बरदस्त परफॉर्मेंस चल रहा है यहाँ पर, और बहुत जल्द ऐसा उम्मीद किया जा रहा है कि इंडिया जो है ना वो सौ मेडल लेके आएगा। तो किसी बड़े मेजर इवेंट में सौ मेडल लेकर आना एक रिकॉर्ड होगा। पंचानवे तो बन चुके हैं अभी तक की स्थिति में, देखते हैं पांच और आएंगे हमारे खाते में। चलिए तो उसको मैं ना नेक्स्ट जो हमारा करंट अफेयर जो क्लास होगा वहां पर मैं कराऊंगा। अगला जो होगा उसमें दो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, मैं पहले बता दूं। एक तो नोबल होने वाला है, इस बार मैंने नोबल नहीं करा है क्योंकि एक नोबल जो इकोनॉमिक्स वाला वो बचा हुआ है वो नौ को आएगा, जी हाँ नौ को आएगा, परसों आएगा। तो जैसे ही आएगा नौ को आएगा तो फिर पूरे हमारे पास नोबल आ जाएंगे एंड आठ को ये वाला ख़त्म हो जाएगा। तो फिर मैं जब पूरा जब फिनिश हो जाएगा तो एक साथ उसको मैं कराऊंगा, ये स्पेशल मैं सेशन भी ले लूंगा उसके लिए, ठीक है ना। चलिए तो यहाँ से हम देख रहे हैं तो अंडर नाइनटीन फुटबॉल चैंपियन की फिलहाल हम बात कर रहे हैं, अभी तो हम आएंगे इसमें।
एशियन गेम्स में अभी हम आएंगे, बट फिलहाल हम यहाँ पर बात करें अंडर 19, जिसको हम लोग सैफ फुटबॉल कप के रूप में जानेंगे, सैफ अंडर 19। ये आपका साउथ एशिया जो फुटबॉल फेडरेशन होता है इसके तहत किया जाता है। इसमें हमने आठवां जो है, आठवीं बार जो है खिताब जीता है। पाकिस्तान को हमने हराया है कितने से? थ्री जीरो से, याद रखना कितने से हराया है? थ्री जीरो से पाकिस्तान को हराया। ये बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, ऐसे क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं। कहाँ पर हुआ ये भी इंपॉर्टेंट है, तो बेटा याद रखना इस मैच का जो आयोजन किया गया था वो काठमांडू में किया गया था। कहाँ पर किया गया था? काठमांडू में। अंडर नाइनटीन है, इसका आप लोग याद जरूर रखें, ठीक। एशियाई खेलों की हम बात करें तो भाला फेंक में जैसे कि आपको पता है नीरज चोपड़ा, भाई नीरज चोपड़ा से आपको ना सीखना चाहिए कि कंसिस्टेंसी क्या होती है। मुझे जानकर खुशी इस बात की हुई जब सेशन लाइव चल चल रहा था या फिर लाइव के लिए जब आया था तो बहुत सारे बच्चे जुड़े थे, कुछ ने मैसेजेस किए, आ, कुछ ने कॉल भी किए, सर सेशन नहीं आ रहा है क्या। तो मतलब ये बहुत अच्छा लगता है कि आप जब इंतज़ार कर रहे होते हैं, और सबसे मज़ेदार ये होता है कि फिर जब आपको मिल जाता है फिर आप उस चीज़ को कंप्लीट कर पाते हैं, तो कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, है ना। तो आप में से कितने स्टूडेंट्स थे जो इंतज़ार कर रहे थे सेशन का, ये भी आप कमेंट करके बताएं कि yes sir we are waiting for your session. तो थोड़ा अच्छा लगता है, एक अपनापन भी लगता है कि हाँ आप सभी हैं तभी हम। और ये भी यार देखो, जैसे मुझे ऐसा लगता है कि चलो कुछ कारण से लाइव नहीं आ पाया, जो भी टेक्निकल समस्या थी, तो मुझे ऐसा लगता है कि आप बच्चों के साथ गलत नहीं होना चाहिए। आपको जो एक ट्रस्ट है जो आपने बना रखा है कि नहीं सर हम तो आपका सेशन देखते हैं, तो मैंने सोचा कि नहीं यार आपके साथ भी तो गलत नहीं होना चाहिए, है ना। मतलब आप लोगों ने इतना जब बना रखा है तो मतलब कि कुछ भी हो, भले लाइव ना जाए, लेकिन उनको कंटेंट तो ज़रूर मिले। तो पीडीएफ भी मिल जाएगा क्लास के तुरंत बाद। हमारे जो दोनों टेलीग्राम चैनल है, एक आपका CoCo का जो है, है ना, competition community CGPSC and GS with Tarun sir, तो इन दोनों टेलीग्राम चैनल पे आप पीडीएफ जो है वो मिल जाएगा, क्लास के तुरंत बाद मिलेगा। मतलब छः बजे अभी इस ये क्लास अपलोड हुई है, सो आपको मिल जाएगा साढ़े छः सात एंड ऑल जैसा भी, ठीक है ना। तो ये आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक। चलिए ओके, तो आप सभी को thank you so much कि आप लोग ने जो ट्रस्ट बनाया है उस ट्रस्ट को मैं मेंटेन कर पा रहा हूँ, ताकि आप लोग ऐसा ही और इसको मैक्सिमम आप शेयर करें, ताकि और मैं चाहता हूँ कि ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुँचे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देख पाएँ। अगर लगता है कि हाँ सर अच्छा कर रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप इसको पहुँचाएँ, शेयर करते चलें, इंडिविजुअल भेजें, स्टेटस लगाएं, जो भी करें, ठीक है। चलें आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। <clears throat> तो एशियाई खेलों की हम बात करें तो भाला फेंक में यानी कि जैवलिन थ्रो में हमारे दो भाई, एक है नीरज चोपड़ा और एक है किशोर कुमार जेना, तो दोनों ने स्वर्ण और रजत, ऑफ कोर्स स्वर्ण जो जीता है वो गोल्डन बॉय यानी कि नीरज चोपड़ा है, और जो जेना भाई साहब हैं, है ना, मतलब जो किशोर कुमार जेना है, उन्होंने सिल्वर जीता है। तो ये बहुत बेहतरीन रिकॉर्ड यहाँ पर एशियाई खेलों में बनाया गया। दूसरा यहाँ पर हम देखेंगे पारुल चौधरी ने 5000 मीटर यानी कि 5 किलोमीटर होता है, 5 किलोमीटर के इस रेस में 5 किलोमीटर दौड़ना बहुत महत्वपूर्ण होता है और थोड़ी एज भी हो चुका है, मतलब 27 के आसपास समथिंग है उस, खैर अच्छा यंग एज है, फिर भी इस एज में इतना बेहतरीन परफॉर्मेंस हमारे लिए कहीं ना कहीं एक प्रेरणादायक है। तो पारुल चौधरी जो हैं वो गोल्ड मेडल जीते हैं यहाँ पर 5000 मीटर रेस में। और भी बहुत सारे जो हैं, जैसे कि मैं हॉकी वगैरह एंड ऑल वो सब मैं बताऊंगा, जो नेक्स्ट अपन सेशन एक साथ करेंगे वहाँ पर आपको बताएंगे। कुछ इनॉग्रेशन, कुछ उद्घाटन की हम बात यहाँ पर कर लेते हैं, देख लेते हैं। अमेरिका में डॉक्टर बी आर अंबेडकर की प्रतिमा का अनावरण होगा 14 ऑफ अक्टूबर को। ध्यान से समझना, बी आर अंबेडकर जो हैं ये भारत के प्रमुख संविधानविद के रूप में जाने जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा चर्चित हैं ये, है ना। अलग-अलग कम्युनिटीज़ के जो लोग हैं अपना इनको पुरोधा मानते हैं। और एक और जो चीज़ है यहाँ से जो निकल कर सामने आती है, देखिए दो चीज़ होती है। एक होता है इन्होंने खुद मूर्ति पूजा एंड ऑल उसका विरोध किया था, तो कई बार ऐसा भी इनके अनुयायी या लोगों को लगता है, थिंकर्स को, कि यार जब इन्होंने किया था तो इनकी मूर्ति नहीं बनानी चाहिए थी। दूसरा, कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि नहीं इनका मूर्ति नहीं बनाएंगे या इनकी फ़ोटोज़ स्टैचूज़ नहीं तो लोगों को पता कैसे चलेगा। खैर दोनों के अपने तर्क और अपने भी तर्क हैं, मतलब प्रोज एंड कॉन्स हर जगह होता है, है ना, और दोनों के भी अपने अपने पक्ष हैं और दोनों अपनी जगह पे सही भी हैं। खैर उसकी हम बात यहाँ पे नहीं करेंगे। हम जो बात वो करने वाले हैं वो बात इस चीज़ की करने वाले हैं कि ये अपने आप में एक यूनिक होने वाला है। कारण क्या है कि ये हमारे देश में नहीं हो रहा है, ये कहाँ पर लगाया जा रहा है, ये अमेरिका में लगाया जाएगा। और इससे आपको एक चीज़ ज़रूर समझना चाहिए, चाहे हम अंबेडकर जी की बात करें, गांधी जी की बात करें, सुभाष चंद्र बोस जी की बात करें, किसी भी महापुरुष की बात करें, स्वामी विवेकानंद की बात करें, अब्दुल कलाम जी की बात करें, यदि दूसरे देशों में उनको माना जा रहा है, यदि दूसरे देश के लोग उनकी महानता को, उनके सिखाए गए रास्ते को यदि उन लोग कुछ अहमियत दे रहे हैं, मतलब कुछ तो बात होगी, ये चीज़ हमको समझना चाहिए। आप किसको फॉलो करते हैं नहीं करते हैं डजेंट मैटर, अब वो आपके ऊपर है, आप उसके लिए स्वतंत्र हैं। भारत का संविधान आपको अधिकार देता है, आप जिनको चाहें माने पूजें जो करें, लेकिन थिंकिंग जो होती है, जो उनके जो विचार जो होते हैं, उनके जो आ, कुछ कार्य जो होते हैं, वो सबको प्रेरणादायक, सबको प्रेरणा देते हैं। और आपको ये चीज़ समझनी भी चाहिए कि हाँ क्या क्या चीज़ें उन्होंने करी, किसके लिए उन्होंने करी, कैसे करी एंड ऑल, ठीक है। चलिए, तो आपको बायस्ड नहीं सोचना है, आपको अनबायस्ड होकर चीज़ों को समझना है, ठीक। सो यहाँ पर हम देखते हैं तो दो तीन चीज़ें याद रखना। फोर्टीन ऑफ अक्टूबर को होगा, बाबा साहब की सबसे बड़ी ऊंची मूर्ति यहाँ पर होने वाली है। 19 फीट इसकी जो प्रतिमा होगी, इसको स्टैचू ऑफ इक्वालिटी कहा जाएगा। This is most important. इसका नाम क्या रखा जाएगा? स्टैचू ऑफ इक्वालिटी, ठीक है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक। चलिए, तो कहां पर आपको किया जाएगा, मैंने ऑलरेडी बता दिया, अमेरिका में किया जाएगा। कौन बनाया है तो बेटा ये कई बार पूछ सकता है, मूर्तिकार का नाम है राम सुतार। क्या नाम है इसका? राम सुतार। और ये मैरीलैंड करके एक जो जगह है, शहर है, वहां पर इसको किया जाना है। तो मैरीलैंड तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट यूएसए इंपॉर्टेंट है, बाबा साहब अंबेडकर इंपॉर्टेंट है। Fourteen feet sorry fourteen of October को किया जाएगा, ये इंपॉर्टेंट है। एंड 19 फीट ये इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ स्टेच्यू ऑफ इक्वालिटी कही जाएगी। एंड मूर्तिकार का जो नाम है वो है राम सुतार, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक। चलिए <clears throat> इसके बाद हम बढ़ते हैं लद्दाख में और किस चीज़ का यहाँ पर इनॉग्रेशन किया गया। तो उपराज्यपाल लद्दाख के, देखो ये घूम घूम फिर के यहाँ से भी क्वेश्चन आता है कई बार, लद्दाख के उपराज्यपाल कौन है, मतलब लद्दाख में क्या हुआ नहीं हुआ इससे कोई मतलब नहीं है भाई, सीधा क्वेश्चन आता है who is the deputy governor of Raj sorry Ladakh करके, है ना। तो आपसे सीधा question, sorry lieutenant governor not deputy, lieutenant governor of Ladakh, तो आपसे पूछा जाएगा तो आप बता देना सर ये कौन है, ये हैं उपराज्यपाल डॉक्टर बी डी मिश्रा। इन्होंने इनॉग्रेट किया कहां पर, ये किया लद्दाख के लेह में, लेह सिंधु संस्कृति, लेह सिंधु संस्कृति, सिंधु मतलब इंडस संस्कृति है ना। तो इसका जो इनॉग्रेशन हिमालयन फिल्म फेस्टिवल के तौर पे किया गया है, यानी कि इसको कहते हैं हम लोग पांच दिवसीय हिमालयन फिल्म फेस्टिवल महोत्सव। इसका सेकंड एडिशन है, कौन सा है, सेकंड एडिशन, दूसरा संस्करण इसका उद्घाटन किया गया। कौन कौन थे तो देखो बेटा, थ्री इडियट में जो हीरोइन थी, लीड रोल जिसने निभाया था, कौन, करीना कपूर खान एंड ऑल, ठीक है, इन लोग सब यहाँ पर क्या थे, प्रेजेंट थे, मौजूद थे। सुजय घोष थे, है ना, आपके करीना कपूर खान एंड ऑल, ये सारे के सारे, ठीक है, जाने जाके जो डायरेक्टर एंड ऑल, ठीक। आगे देखते हैं हम लोग, केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास तथा उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने, धर्मेंद्र प्रधान और किस चीज के मंत्री ये भी आप मुझे कमेंट करके बताएं, है ना। तो धर्मेंद्र प्रधान जो हैं, इन्होंने 30 सितंबर को हाल ही में भाषा स्तरीय उत्सव का शुभारंभ किया। साथ ही साथ भारतीय भाषा शिखर सम्मेलन का भी यहाँ पर क्या किया गया, उद्घाटन किया गया, है ना। किसका, भारतीय भाषा शिखर सम्मेलन, ठीक है। तो देखो ये भाषा से संबंधित है, शिक्षा से संबंधित है, ऑफ कोर्स ये जो मंत्री हैं वही करेंगे। तो हमेशा ऐसा देखा गया है मोस्ट ऑफ द केसेस में जो इनॉग्रेशन, जो उद्घाटन होता है वो न्यू दिल्ली वाले एरिया पे ही किया जाता है। तो इसको भी किया गया तुम्हारे न्यू दिल्ली वाले एरिया पे, यानी कि न्यू दिल्ली पे, ठीक। चलिए आगे हम देखते हैं, यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ग्वालियर में एक विशेष हाईटेक खेल प्रशिक्षण केंद्र का क्या किया है, उद्घाटन किया है। मतलब ये आपका एक नेक्स्ट लेवल का होगा, ट्रेनिंग सेंटर एक प्रकार से कह सकते हैं, खेल प्रशिक्षण केंद्र मतलब स्पोर्ट्स ट्रेनिंग सेंटर। तो ये जो स्पोर्ट्स ट्रेनिंग सेंटर जो आपको देखने को मिलेगा, ये कहाँ पर किया गया है ये आपको बताना है सर, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि आपको जब नाम याद रखते हो, जैसे कि पीएम मोदी ने किया, किसने किया, तो पीएम मोदी ने किया, ठीक है ना। इसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि भाई कहां पर किया, तो आप बता देना सर ये पीएम का उल्टा मध्य प्रदेश बता देना। अब मध्य प्रदेश में कहां पर किया गया, तो आप बता देना सर ग्वालियर पे किया गया। किनके लिए किया गया, तो आप बता देना सर दिव्यांगजन के लिए किया गया, है ना। मतलब ये विशेष रूप से नाम किसके नाम पे रखा गया, मतलब किसके नाम पे रखा गया, तो आपको ये बताना अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पे रखा गया। क्या है ये, प्रशिक्षण केंद्र है, यानी कि आपका स्पोर्ट्स ट्रेनिंग सेंटर है, खेल प्रशिक्षण केंद्र, ठीक है ना। तो ये तीन चीज, सॉरी ये चार चीज आपको याद रखनी है। पीएम मोदी ने किया, पीएम मोदी ने किया। कहां पर? मध्य प्रदेश ग्वालियर में किया। क्या किया? ट्रेनिंग सेंटर है। कैसा ट्रेनिंग? स्पोर्ट ट्रेनिंग सेंटर। किसके नाम पर है? अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर है। किनके लिए? दिव्यांग जनों के लिए। आइए कुछ सम्मेलनों की हम यहाँ पर बात करते हैं। हाल ही में विश्व के अंतरिक्ष सप्ताह जो कि भी चल रहा है अभी, स्पेस आपका जो वीक है, इसमें गुजरात के अहमदाबाद के साइंस सिटी में वन ऑफ द लार्जेस्ट यानी सबसे बड़े इस उद्घाटन, इस समारोह का उद्घाटन किया गया, जो समारोह संबंधित है आपका स्पेस से, मतलब इसको कहा गया है आपका स्पेस महोत्सव। साथ ही साथ इसमें लगभग एक लाख से अधिक जो छात्र हैं उन्होंने क्या किया है, पार्टिसिपेट किया है। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखना, वर्ल्ड मतलब world biggest, one of the biggest आपका, आपका ये स्पेस उत्सव है, यानी कि हम कह सकते हैं इसको, you can see that this is the one of the most important and one of the most biggest space week festival which was inaugurated in Gandhinagar, sorry Ahmedabad Gujarat, क्योंकि दोनों अगल बगल में, डोंट गेट कंफ्यूज, है ना। तो ये अहमदाबाद गुजरात में इसको किया गया है। और कहीं ना कहीं जब स्पेस की बात आती है, अंतरिक्ष की बात आती है, तो उसमें इसरो का भी कंट्रीब्यूशन है। तो ये आपका लॉन्च किया गया है अभी, जिसमें मोर देन वन लाख, एक लाख से भी अधिक जो जो छात्र हैं, जो स्टूडेंट है, वो पार्टिसिपेट करेंगे। अगेन हाल ही में भोपाल में, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में इंडियन एयरफोर्स ने अपनी इक्यानवे याद रखेंगे, अपनी जो नाइन्टी फर्स्ट वर्षगांठ मनाने के लिए एक मार्च पास्ट किया, या यूं कहें एक प्रदर्शन किया। अब आप बोलोगे सर आठ अक्टूबर को आता है वायुसेना दिवस, तो इन्होंने पहले क्यों किया? बस कर लिया। जैसे आप लोग शादी के पहले प्री वेडिंग करते हैं, मना लेते हैं कि भाई हाँ हम हमारी अब ये एनिवर्सरी आने वाली है, तो वैसे हमने भी कर लिया, हमारी एनिवर्सरी आने वाली है तो हमने भी मना लिया, ठीक है ना। तो एयरफोर्स जो डे है वो मनाया जाता है आठ अक्टूबर को, लेकिन हम इसको थोड़ा पहले ही हमने क्या किया है, सेलिब्रेट कर लिया है। चलिए कुछ अपॉइंटमेंट की हम यहाँ पर बात करते हैं, कुछ नियुक्तियां जो हुई हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो भाई साहब दिख रहे हैं, एक तो शकल से गुंडा टाइप दिख रही है, है ना, खतरनाक टाइप से, मतलब फुल एकदम दाढ़ी वाड़ी बियर वियर भी सेट है इनका, और थोड़ा लग रहा है साउथ वाउथ के जो विलेन विलेन रहते हैं टाइप के, और सच में साला ये मतलब विलेन वाला काम कर सकते हैं ये। ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये जो है ना भारत विरोधी हैं ये, और इनका जो नाम है, है ना, मोहम्मद मुइज़ू, तो ये भारत विरोधी हैं। कहाँ के राष्ट्रपति चुने गए हैं? ये चुने गए हैं मालदीव में। तो राष्ट्रपति चुनाव में जीत हासिल कर ली है। अब देखो ये जो है चीन के समर्थक माना जाता है, और साथ ही साथ हमारे भारत के समर्थक मोहम्मद सोलिह, इसको क्या कर दिया इन्होंने, हरा दिया, किक आउट कर दिया कि भाई तू जा करके। और अभी बना नहीं है, बने चार दिन हुए नहीं है, क्या बोलता है कि मैं किसी भी देश के आर्मी वाले लोग को यहाँ पे ठहरने नहीं दूंगा, किसी भी देश के जहाज वहाज को यहाँ से गुजरने नहीं दूंगा। मतलब समझ रहे हो ना, <laughs> छोटू सा देश है मालदीव, मतलब भाई बिलासपुर जितना बड़ा होगा मुश्किल से, समझ आ रहा है।
बिलासपुर जो तुम्हारा जिला है, ज़्यादा ही बोल दे रहा हूँ मैं, छोटू सा है, उतना भी बड़ा नहीं होगा। बिलासपुर से कोटा जाओगे उतने में ख़त्म तुम्हारा मालदीव, दुर्ग से रायपुर आओगे उतने में ख़त्म मालदीव। और ये बोलता है कि दूसरे देश को टिकने नहीं दूंगा करके। बोला यार अपने एक आध जन ट्रेन में चलवा दो, खैर ट्रेन तो चलेगा नहीं वहाँ पे, मान लेते हैं एक आध ट्रेन में चलती, मतलब रोड वोड रहता, आधे से ज़्यादा इंडियन लोग गोबर थोक थोक के वैसे ही वहाँ पे अपना कब्जा कर लेते हैं। छत्तीसगढ़ के महिलाएं बाड़ी बाड़ी लगा के, समझ रहे हो ना, बहुत डेंजरस होती है बेटा, कब हल्के में मत लेना इसको, ठीक है। तो अभी इसको कौन समझाए इसको, खैर कोई दिक्कत नहीं है। तो बोलते हैं कि मैं भारत को देख लूँगा एंड ऑल, ऐसा वैसा, बोला ठीक है भाई कोई दिक्कत नहीं, हम भी देख लेंगे, है ना। चलो, तो ये बोलता है कि हम इंडिया को देख लेंगे एंड ऑल। तो भारत विरोधी माना जाता है, चाइना समर्थक मानते हैं इसको। तो नाम है मोहम्मद मुइजू। क्वेश्चन आ सकता है बेटा, है ना, याद रखना। कौन है ये? मोहम्मद मुइजू हैं, आ, आ, क्या बोलते हैं, मालदीव के नए राष्ट्रपति के रूप में इनका चुनाव किया गया है। आगे हम देखते हैं कि कर्नल कामिनी पोखरिया जो हैं ये अपने आप में एक यूनिक हैं। क्यों यूनिक है आपको बता दें, अंडमान एंड निकोबार कमांड की पहली महिला कमांडिंग ऑफिसर के रूप में इन्होंने कार्य संभाला है, वो भी किसमें, इंडिपेंडेंट फील्ड वर्कशॉप में। तो अलग-अलग इनके, अ, डिपार्टमेंट होते हैं, अलग-अलग इनके कमांड होते हैं। <coughs> तो इसमें जो है इन्होंने इंडिपेंडेंट आपका जो फील्ड वर्कशॉप है उसमें, अ, पहली महिला कमांड के रूप में इनने कार्यभार संभाला है। हालांकि घोषणा जो पहले ही हो गई थी, बट जो अभी रिसेंटली पोस्ट में आने के बाद कार्यभार जो है अभी इनके द्वारा संभाला गया, ठीक ना। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। हाल ही में बीआरओ के प्रमुख यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के प्रमुख के रूप में जो है इनको अपॉइंटमेंट किए गए, जिनका नाम है रघु श्रीनिवासन, ठीक है ना। कौन है? लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवासन। और इन्होंने किसका स्थान लिया है, किसका जगह लिया है? तो इन्होंने जो जगह लिया है वो है लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी। तो खैर ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है राजीव चौधरी, बट ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। राजीव चौधरी के जगह पर ये जो है वो आए हैं, किसके हेड के रूप में? बीआरओ, सीमा सड़क संगठन यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। ये क्या करता है, जितने भी बॉर्डर के आसपास वाले क्षेत्र हैं वहां पर रोड बनाने का कार्य, साथ ही साथ ब्रिज बनाने का कार्य, और देश विदेशों में भी जो हमारे पड़ोसी देश हैं वहां पर भी कहीं ना कहीं निर्माण संबंधी कार्य को ये अंजाम देता है। कौन? बीआरओ, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। आइए कुछ प्रमुख पुरस्कार और उपलब्धियों की हम यहाँ पर बात करते हैं। मैंने कहा था कि स्टार्टिंग में बताया था कि जम्मू कश्मीर जो 100% खुले में शौच मुक्त वाला राज्य बनने का गौरव प्राप्त कर चुका है। <clears throat> तो ऐसा, ऐसे बहुत सारे आपको राज्य मिलेंगे, जैसे आपको पहला जो राज्य था ऐसा अपने आप में फर्स्ट जो हुआ था वो कौन था तुम्हारा? सिक्किम था, कौन था? सिक्किम। तो जो जम्मू कश्मीर है वो इस प्रकार से बनने वाला एक आपका अभी रिसेंट में एक नया राज्य है। आइए रक्षा और प्रतिरक्षा की हम यहाँ पर बात करते हैं। भारत और बांग्लादेश ने उमरोई, उमरोई कहाँ पर है? मेघालय में, जनरली यहीं पर होता है। उमरोई में अपना सैन्य अभ्यास जिसका नाम है संप्रीति, इसके ग्यारहवें संस्करण का शुभारंभ किया है। डिफेंस एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट होता है, मैं फिर से बोल देता हूं, संप्रीति, कैसी प्रीति? संप्रीति। किसके किसके बीच? इंडिया बांग्लादेश, इंडिया बांग्लादेश। कहां पर हुआ बेटा? तो तुम बताना, मेघालय में। कहां पर हुआ है? मेघालय में, ठीक है। तो मेघालय में इसको किया गया है। ओके, इसके अलावा अगर यहाँ पर हम बात करें तो श्रीनगर में ही जो महिला बीएसएफ हैं उनकी एक टुकड़ी, विशेष टुकड़ी जिसको बाइक टुकड़ी के रूप में जाना गया है, तो इन्होंने जो है वो बाइक यात्रा करी है। इसका नाम रखा गया है इस अभियान को Yashaswini. This is most important, याद रखिएगा, है ना। इस अभियान का जो नाम रखा गया वो क्या रखा गया है? यशस्विनी। किनके द्वारा स्टार्ट किया जा रहा है? सीआरपीएफ महिला बाइक जो बाइकर होंगे उनके द्वारा से। ये आपका श्रीनगर का जो लाल चौक होता है वहां से स्टार्ट किया गया। किन्होंने इसको हरी झंडी दिखाई? तो यहाँ के जो उपराज्यपाल हैं अगेन मनोज सिन्हा। देखो बेटा, दोनों उपराज्यपालों का जिक्र हो गया है ना। कौन कौन है उपराज्यपाल? जम्मू कश्मीर और लद्दाख के। दोनों के उपराज्यपालों के नाम क्या है आप कमेंट करके बताएं मुझे। दोनों चीज आपने यहाँ पर पढ़ी है, ठीक है। तो उपराज्यपाल के नाम कई बार आपको पूछे जाते हैं, आप ये जरूर याद रखिएगा। तो लाल चौक श्रीनगर से इसको स्टार्ट किया गया। सीआरपीएफ की महिला जो बटालियन है उनके द्वारा एक विशेष रूप से बाइक रैली अभियान निकाला गया है। इसका नाम रखा गया है यशस्विनी, ठीक है। क्या नाम रखा गया है? यशस्विनी। ओके, नाउ आइए, अभी हाल ही में हाल ने, देखो हाल ही में हाल ने, बढ़िया है, मस्त तुकबंदी है। तो हाल जो है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, इन्होंने अभी हमारे L I sorry L C A यानी कि लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, इसका पहला ट्रेनर संस्करण जारी किया है। डोंट गेट कंफ्यूज, बोले सर ये तो बहुत पहले आ चुका है, एलसीए तो बहुत पहले आ चुका है, लेकिन एलसीए ट्रेनर है ये, समझना। ये ऐसा हेलीकॉप्टर होगा जो ट्रेनिंग के लिए बनाया गया है, specially design for the training. जैसे क्या होता है, जब आप कार सीखने जाते हैं ना, तो एक नॉर्मल कार होता है जिसमें आपको सिखाया जाता है, और एक विशेष कार होता है जो सिर्फ ट्रेनर वाला होता है। कभी कार सीखने गए होंगे आपने, अगर कभी सीखे होंगे, चलाते होंगे, जिन लोग स्टार्टिंग में सीखते हैं, खैर हम तो ऐसे सीखे थे, मतलब पड़ोस वाले से एंड ऑल जैसा भी है, बहुत सारे हैं ऐसे जाके आप देख सकते हो। जैसे मैं खुद अपना बता रहा हूँ, <clears throat> कोई भी कार ट्रेनिंग सेंटर होगा, मैं गया ज़रूर था बट वहाँ से सीखा नहीं मैं, है ना। तो आप जैसे जाके देखना, और जिसको पता करना है कि कैसा होता है, जाके चले जाना भाई। मैं तो बोलता हूँ कि दुनिया में हर चीज़ है, किसी भी चीज़ का ऐसा सॉल्यूशन नहीं है, हर चीज़ पता चली जाती है। तो जाके देखना, बोलना देखना कि उनके गियर वियर थोड़े अलग रहते हैं, डबल एक्सीलेटर एंड ऑल वैसा। तो ठीक उसी प्रकार से ट्रेनिंग देने के लिए हमने एल सी ए यानी कि लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट का पहला ट्रेनर संस्करण क्या किया है, जारी किया है। यानी कि ये आपका ट्रेनर क्या होने वाला है, एक लाइक कह सकते हैं कि एक विशेष प्रकार से ट्रेनिंग वर्जन होगा। मतलब जो उनको क्या करेगा, जितने भी एयरफोर्स के जो चालक होंगे या फिर जो सिपाही होंगे उनको क्या करेगा, ये ट्रेन करेगा, है ना। तो इस प्रकार से बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ ये समय पड़ने पर लड़ाकू विमान के रूप में भी काम कर सकता है। मैंने बताया नहीं कि पहले क्या करेगा, पायलट को क्या करेगा, ये प्रशिक्षित करेगा। जितने भी वायुसेना के पायलट होंगे उनको क्या करेगा, ये प्रशिक्षित करेगा। और ये समय पड़ने पर लड़ाकू विमान की तरह यानी कि फाइटर जेट प्लेन की तरह भी कार्य कर सकता है। ठीक, ओके। एक और महत्वपूर्ण न्यूज आ रही है, अंतरराष्ट्रीय डिफेंस से संबंधित है। हाल ही में हमारे जो भाई साहब हैं रशिया के, पुतिन, व्लादिमीर पुतिन, इन्होंने ब्यूअर वेस्निक नामक एक नई परमाणु मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। किसका किया बेटा? ब्यूअर वेस्निक। और कहा जा रहा है कि ये ब्यूअर वेस्निक इतना ज्यादा पावरफुल है कि ये पूरे अमेरिका को भी खत्म कर सकता है। मतलब ये रशिया से, है ना, अमेरिका जाके इसको पूरा उड़ा सकता है। तो कच-, आ, काफी अच्छा ऐसा बताया यार। तो वैसे भी परमाणु हथियार के मामले में यही दोनों देश आगे हैं, एक है यूएस और एक है हमारा रशिया। तो इस प्रकार से इन्होंने, पुतिन साहब ने अभी घोषणा करी है, नाम याद रखना ब्यूर वेस्टनिक। क्या नाम है? ब्यूर वेस्टनिक। इसको आप इस प्रकार से याद रख सकते हो कि भैया वेस्ट में कौन है तुम्हारा, यूएसए है, तो वेस्ट को क्या करेगा ये पूरा चूर चूर कर देगा, तो ब्यूर कर देगा। ये क्या कर देगा, ये वेस्ट को ब्यूर कर देगा। और ऐसी तकनीक इन्होंने क्या करी है, जुगाड़ी है। तो वेस्टनिक, ब्यूर वेस्टनिक, ये आप ऐसे इस प्रकार से इसको याद रख सकते हैं रशिया के द्वारा। ये आपका थोड़ा सा इमेज आगे पीछे डल गया, डोंट वरी। ये जो है ये ब्यूर वेस्टिंग का नहीं है, ये इस हेलीकॉप्टर की यहाँ पर हम जो बात कर रहे थे ना, ये वाला जो हेलीकॉप्टर था, ठीक है, एल सी ए वाला, ये हम इसकी हम यहाँ पर यानी कि जो ट्रेनिंग वाला जो हेलीकॉप्टर है या ट्रेनिंग वाला जो हमारा जो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है, हम इसकी यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं कुछ मिसलेनियस, कुछ विविध न्यूज की तरफ हम लोग खबर बढ़ाते हैं। तो हाल ही में इंडोनेशिया ने दक्षिण पूर्व एशिया का पहला हाई स्पीड बुलेट ट्रेन जिसका नाम रखा गया है वुश लॉन्च किया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जनरली हमने देखा है चाइना, जापान एंड ऑल यही सब बुलेट ट्रेन में आ गए और हम भी हैं आगे, मतलब एक टाइम के बाद आएंगे, अभी तो समय है हमको आने में। तो इस बुलेट ट्रेन की जब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं तो साउथ एशिया का यानी कि दक्षिण एशिया का, या दक्षिण पूर्व कहेंगे, नॉट दक्षिण एशिया, साउथ पूर्व एशिया का पहला हाई स्पीड बुलेट जो ट्रेन है जिसका नाम रखा गया वुश, मतलब एकदम वुश करके भगेगा, तो वुश जो है ये कहाँ का है? तो ये इंडोनेशिया का है। ये एक न्यूज हो गया। एक दूसरा न्यूज है, आईसीसी ने अपने वनडे वर्ल्ड कप अभी जो चल रहा है 5 तारीख से शुरू हो गया, याद रखना, और ये नवंबर तक चलेगा। तो इसमें सचिन तेंदुलकर को वैश्विक राजदूत यानी कि ग्लोबल एम्बेसडर के रूप में क्या किया है? नामित किया है। क्या, किसके रूप में? ग्लोबल एम्बेसडर, यानी कि पूरी दुनिया में जो इसका प्रचार करना है, एम्बेसडर के रूप में जो रखा गया है वो किनको बनाया गया है? सचिन तेंदुलकर को, काफी नामी खिलाड़ी हैं, ठीक है ना। ऑफकोर्स इंडिया में हो रहा है तो हम इंडियन खिलाड़ी को ही लेंगे। अरुणाचल प्रदेश के याक छुरपी को जीआई टैग प्रदान हुआ है। अब ये याक छुरपी क्या है मैं आपको बताता हूँ। पहले तो याक क्या है ये समझ लो। सर इसमें कौन सा याक है, कौन सा छुरपी है, इधर देखो बेटा, ये जो आपको नजर आ रहा है ये तुम्हारा याक है, और इधर जो नजर आ रहा है बोले सर ये तो कद्दू टाइप का दिख रहा है सर, तो आप गलत कर दिए, कुमड़ा बीजा लेके आ गए हो, सॉरी कुमड़ा लेके आ गए सर, कुमड़ा काटते हैं खट्टा में कुमड़ा सब्जी टाइप का दिख रहा है सर, हैं ये तो कद्दू को लेकर, कद्दू नहीं है बेटा। बोले सर फिर तो ये तो आम उसके टाइप दिख रहा है, आमरस टाइप का, वो भी नहीं है। इसी को हम ये सर ये पनीर है, ये आपको बिलीव होगा, ये ये क्या है, ये ये पनीर है, this is paneer. तो ये जो है ये याक छुरपी कहा जाता है, मतलब लोकल भाषा में वहाँ पे छुरपी कहते हैं। तो इनका जो दूध रहता है ना काफी गाढ़ा होता है, इनका जो दूध होता है वो, तो इनके दूध से जो है ये बनाया जाता है। इस पनीर को हम लोग जानते हैं छुरपी, ये बहुत इंपॉर्टेंट आ सकता है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हाल ही में किस आ, आइटम को जो है इसका जीआई टैग का दर्जा दिया गया है, तो आप बताना याक छुरपी कहाँ का है? अरुणाचल प्रदेश। कहाँ का बेटा? Arunachal Pradesh. This is important, ठीक ना। चलिए, तो ये याक है और याक के दूध से बनाया जाता है, इसको हम जानते हैं छुरपी के नाम से। कुछ महत्वपूर्ण दिवस की हम यहाँ पर बात करते हैं, तो वर्ल्ड हैबिटेट डे यानी कि विश्व पर्यावास दिवस, क्या बोलते हैं हम इसको? पर्यावास दिवस, पर्यावरण नहीं ना, पर्यावास, हैबिटेट होता है, मतलब हम लोग कहाँ पे रहते हैं, तितलियां कहाँ पे रहती हैं, जंतु कहाँ पे रहते हैं, पेड़ पौधे कहाँ पे, पक्षियाँ कहाँ पे, उनसे संबंधित होता है। और सेकंड अक्टूबर को नहीं मनाते, हम मनाते हैं first Monday of October, October का फर्स्ट मंडे, तो अक्टूबर के पहले मंडे में जो है ये मनाया जाता है पर्यावास दिवस। और आप मुझे कमेंट करके बताना कि first week of October, first week, ये आप मुझे कमेंट करके बताएं कि अक्टूबर का पहला सप्ताह किसके लिए डेडिकेटेड है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हीं लोग से संबंधित है। फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर ये किससे संबंधित है, आप मुझे कमेंट करके बताना। फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर ये किससे संबंधित है, ये आप कमेंट करके बताएं मुझे, ठीक है ना। चलिए उसके बाद हम देख लेते हैं महत्वपूर्ण है वर्ल्ड कॉटन डे। आप सभी और हम लोग जितने कपड़े पहनते हैं तो ये इसकी जो देन है, मतलब जो आया है विशेष रूप से, इसमें कपास का बहुत बड़ा योगदान है। तो कॉटन जो है वो जनरली आपका सेवन्थ ऑफ अक्टूबर को ही हम मनाते हैं और ये 2019 से मनाया जा रहा है। कब से? 2019 से, याद रखना, मतलब ज़्यादा समय नहीं हो रहा है कॉटन डे को शुरू किए। तो कॉटन डे जो है टेक्सटाइल मिनिस्ट्री स्मृति ईरानी के द्वारा या उनके एक विशेष रूप से कंट्रीब्यूशन से स्टार्ट किया गया था। तो वैश्विक स्तर पर जो इसको मनाया जाता है कॉटन डे। तो भारत भी एक अच्छा खासा कॉटन का <clears throat> निर्यात करता है। सो हर वर्ष सेवन्थ ऑफ, सेवन्थ ऑफ अक्टूबर को हम मनाते हैं विश्व कॉटन दिवस, यानी कि वर्ल्ड कॉटन डे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आज का यह जो सेशन है आप सभी को पसंद आया होगा, आप सबने एंजॉय किया होगा। आ, मैंने फिर से बताया कि कुछ कारणों से हम लाइव नहीं आ पाए थे, बट डोंट वरी, हम मिलेंगे, लाइव जुड़ेंगे। मुझे भी पता है लाइव का आनंद अलग होता है, <laughs> लाइव में हम जुड़ते हैं, थोड़ा सा इंटरेक्शन होता है, बातें करते हैं और अच्छा हो, बढ़िया सा समय गुजरता है, आप भी हम भी दोनों का, ठीक है। तो अगला जो सेशन होगा वो लाइव ही होगा, टाइम पे ही होगा, है ना। ऐसी कुछ व्यवस्थाएं आ गई थी, कुछ समस्याएं आ गई थी, समस्याएं आती रहती हैं, जाती रहती हैं। आपको भी समस्याओं से निजात पाना है, आपको समस्याओं से लड़ते रहना है। यूँ नहीं कि आपको सरेंडर कर देना है, यूँ नहीं कि मुझे सरेंडर कर देना है। हम दोनों ही एक प्रकार से एक रथ के हम पहिए हैं, आप और हम साथ-साथ रहेंगे तभी हम आगे बढ़ेंगे। दोनों के लिए हम दोनों एक प्रकार से, आप स्टूडेंट्स और हम टीचर्स सभी एक दूसरे के साथ बने हुए हैं, बने रहेंगे और आपको ऐसी सेशन आपको मिलते रहेंगे। आप बने रहें हमारे साथ, Competition Community के साथ। मिलेंगे बहुत जल्द। Thank you so much, bye bye, जय हिंद।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।